Hello everyone, welcome to Study I Q. Study I Q में बात करेंगे Bhabha Kavach की। Bhabha Kavach क्या है? ये हमारा खुद का बनाया हुआ पूरी तरह से भारत में निर्मित यानी इंडिजिनस है, light weight bullet proof jacket है। Bhabha Kavach को इंटरनेशनल पुलिस एक्सपो दो हज़ार उन्नीस में प्रगति मैदान में लॉन्च किया गया पहली बार। तो ये है Bhabha Kavach जो आप फोटो में देख रहे हैं। ये bullet proof jacket है और ये सबसे हल्की bullet proof jacket है। तो इसकी जरूरत क्या है? गृह मंत्रालय के द्वारा दिए हुए आंकड़ों के अनुसार दो हज़ार चौदह में लगभग दो सौ बाईस टेररिस्ट अटैक हुए जम्मू कश्मीर में। इनकी संख्या रही लगभग दो सौ आठ दो हज़ार पंद्रह में, लेकिन दो हज़ार सोलह से लगातार बढ़ रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम दो हज़ार सत्रह की बात करें तो तीन सौ बयालीस इंसिडेंट हुए और दो हज़ार अठारह में छह सौ चौदह आतंकवादी हमले हुए जम्मू कश्मीर में। इसके अलावा बस्तर या जो भी नक्सलाइट अफेक्टेड एरिया है, रेड कॉरिडोर, वहां पर भी नक्सल अटैक्स बढ़ रहे हैं। हमने इस साल देखा बस्तर में, गढ़चिरौली महाराष्ट्र में, उड़ीसा में कई जगह जैसे मलकानगिरी वगैरह में नक्सलवादी गतिविधियां बढ़ी। दो हज़ार चौदह से दो हज़ार अठारह के बीच में यानी कि चार साल के समय में ही जम्मू कश्मीर में तीन सौ चालीस लगभग हमारे जवान शहीद हुए हैं, तीन सौ चालीस। आगे बढ़ने से पहले एक आपसे एम सी क्यू पूछता हूं, इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने Bhabha Kavach को बनाया है, यानी मैन्युफैक्चर किसने किया है? Bhabha atomic research centre, Ordnance Factory Board, Midhani या डी आर डी ओ? एक से ज्यादा भी ठीक हो सकते हैं। तो इसका आंसर है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड और मिधानी, यानी कि टू एंड थ्री। तो इसका नाम फिर Bhabha Kavach क्यों रखा गया है? Bhabha Kavach इसलिए रखा गया है क्योंकि Bhabha atomic research centre ने नैनो टेक्नोलॉजी दी है इसको बनाने के लिए, पर बनाया इन्होंने नहीं है। नैनो टेक्नोलॉजी दी है Bhabha atomic research centre ने, और Bhabha atomic research centre का देश में जो योगदान है उसको सराहने के लिए डॉक्टर होमी Bhabha, इसका नाम Bhabha Kavach रखा गया है। तो इसके पीछे का पूरा आपको बैकग्राउंड बताता हूं। जो हमारे सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज हैं यानी सी ए पी एफ, उन्होंने गृह मंत्रालय से रिक्वेस्ट की थी कि हमें bullet proof jacket चाहिए जिनसे ज़्यादा प्रोटेक्शन हो सके। तो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड जो है भारत के अंदर, वो Bhabha atomic research centre के पास गया और उन्होंने उनको कहा कि सी ए पी एफ को bullet proof jacket चाहिए। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ने अपने साथ सरकारी डिफेंस मैन्युफैक्चरर मिश्र धातु निगम को भी मिला लिया, यानी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड और मिश्र धातु निगम जिसको मिधानी बोलते हैं, इन्होंने मिलकर bullet proof jacket तैयार किया Bhabha Kavach. इसका ट्रायल किया गया गुजरात फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी में और ये पास हो गई है, यानी जो फायरिंग ट्रायल हुए थे उनमें ये पूरी तरह से क्लियर कर दी गई है।
Bhabha Kavach को बनाने में सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि एक ऐसी जैकेट बनाई जाए जिसका वजन नौ पॉइंट पाँच किलोग्राम से कम हो, यानी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के हिसाब से साढ़े नौ किलो से कम की जैकेट होनी चाहिए, वरना वो फिर दिक्कत करती है। जो लंबे ऑपरेशन होते हैं उनमें जवान फिर इतनी भारी अगर जैकेट पहन के जाएंगे तो उससे उनकी क्षमता पे प्रभाव पड़ता है, तो हल्की होनी चाहिए। और दूसरी कंडीशन ये रखी गई थी कि जैकेट ऐसी होनी चाहिए जो स्टील से कवर की हुई seven point six two M M calibre की जो बुलेट है उसको भी रोक ले। सेवन पॉइंट सिक्स टू क्यों? क्योंकि जो ए के फोर्टी सेवन राइफल होती हैं उनमें जो गोली होती है वो होती है seven point six two M M, और भारत में कश्मीर से लेकर बस्तर तक जो आतंकवादी हैं सबसे ज़्यादा जो बुलेट फायर करते हैं वो ए के फोर्टी सेवन से करते हैं। इसको बोलते हैं कलाश्निकोव ऑटोमेटा कलाश्निकोव, यानी शॉर्ट में ए के। तो कलाश्निकोव फोर्टी सेवन राइफल जो है ए के फोर्टी सेवन, उससे जो बुलेट फायर होता है वो है seven point six two M M. Bhabha Kavach National Institute of Justice level three standard तक मीट करता है, इसका मतलब वो आसानी से seven point six two M M से प्रोटेक्शन दे सकता है। Bhabha Kavach ना सिर्फ ए के फोर्टी सेवन का सेवन पॉइंट सिक्स टू बल्कि five point five six M M का इंसास बुलेट उसको भी रोक सकता है। और अभी अभी एक हमने गन है जिससे काम लेना बंद कर दिया है, पुरानी हो गई है, जिन्हें बोलते थे सेल्फ लोडिंग राइफल, उनमें seven point six five M M का बुलेट डलता है, ये भी उसको आसानी से रोक सकता है। ज़्यादातर अभी जो हमारे पास bullet proof jacket हैं, ऐसा नहीं है Bhabha Kavach पहली bullet proof jacket है हमारे पास, लेकिन ज़्यादातर अभी तक जो थी हमारे पास, हमारी सेना के पास bullet proof jacket, वो nine M M bullet fire को रोक सकती थी, यानी उनमें जो प्रोटेक्शन लेवल था वो था काफ़ी कम था, National Institute of Justice level three standard से काफ़ी कम था। तो nine M M bullet fire जो होती थी उसी से वो बचा पाती थी, जैसे कि कार्बाइन या हैंडगन से, लेकिन ए के फोर्टी सेवन वगैरह से नहीं बचा सकती थी। और इसका कारण ये था कि आर्मी जो है वो मोबिलिटी प्रेफर करती है, यानी एक जगह से दूसरी जगह चलने फिरने में, उतरने में, दौड़ने में तकलीफ ना हो, और इसके लिए वो हैवी जैकेट नहीं चाहती थी। लेकिन अब सुरक्षा को देखते हुए, देश की सुरक्षा को देखते हुए, हमारी C R P F, border security force, Indo Tibetan border police force, सशस्त्र सीमा बल, इन सबको ए के फोर्टी सेवन से बचाने की ज़रूरत ज़्यादा थी। यहाँ पे आपको ये भी याद रखना है कि हमारी कौन सी सेना हमारी रक्षा कहाँ करती है। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स हमारी रक्षा करती है बांग्लादेश और पाकिस्तान बॉर्डर पर, सीमा सुरक्षा बल B S F. Indo Tibetan border police force हमारी रक्षा करती है चाइना बॉर्डर पे, जो पूरा तिब्बत चाइना बॉर्डर है वो तिब्बत चाइना का ही पार्ट है। सशस्त्र सीमा बल एस एस बी हमारी रक्षा करती है नेपाल और भूटान बॉर्डर पे। और एक और है जिसे बोलते हैं असम राइफल, ये हमारा सबसे पुराना पैरामिलिट्री फोर्स है असम राइफल, और ये म्यांमार बॉर्डर पे हमारी रक्षा करती है। तो ए के फोर्टी सेवन के जो इंस्टांसेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं, हमारी सेना काफ़ी ज़्यादा एक्सपोज हो रही है ए के फोर्टी सेवन बुलेट्स में।
दो हज़ार सोलह सत्रह में सी ए पी एफ जो है हमारी सारी जितनी भी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज हैं, उन्होंने बी पी आर डी यानी Bureau of Police Research and Development के साथ मिलकर ये स्पेसिफाई किया था कि उन्हें कम से कम N I J level three protection चाहिए। गृह मंत्रालय के हिसाब से नौ पॉइंट पाँच किलोग्राम से कम होना चाहिए वेट, हमारी आर्मी ने जो कहा है, तो इसका वेट है nine point two kilogram. This is very important. Bhabha Kavach का वेट है नौ पॉइंट टू किलोग्राम, जो कि रिक्वायरमेंट से तीन सौ ग्राम कम है। तो ये काफ़ी लाइट वेट कवच है, light weight bullet proof jacket है। अब इसको इतनी इतना मजबूत कैसे बनाया गया है, तो इसमें आपको ये याद रखना है, सबसे पहले तो इसमें high density high tenacity polyethylene का इस्तेमाल किया गया है, और ये जो पॉलीइथाइलिन है ये थर्मोसील की गई है मिधानी के द्वारा, यानी कि इसमें इस तरह से लेयर है पॉलीइथाइलिन के और इनको आपस में थर्मोसील किया गया है। उसके बाद ये जो सारे लेयर हैं थर्मोसील करने के बाद इनको हाई टेम्परेचर पे आपस में जोड़ा गया है। इससे एक काफ़ी मोटा हार्ड आर्मर प्लेट बनती है और इसके ऊपर फिर Bhabha atomic research centre द्वारा दिए हुए कार्बन नैनो मटेरियल को स्प्रे किया गया है। जब इतना सब किया गया है तो नैनो मटेरियल इसको रीइंफोर्स करता है और इसको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देता है। ये फिर मटेरियल इतना स्ट्रॉन्ग हो जाता है कि बुलेट भी अंदर नहीं जा सकता। दो तरह के bullet proof jacket होते हैं हमारी आर्मी के पास, हमारी सेनाओं के पास, एक तो सॉफ्ट आर्मर और एक हार्ड आर्मर। सॉफ्ट आर्मर होता है जो छोटी मोटी गन वगैरह से बचाता है, जैसे स्मॉल आर्म बुलेट या हैंड गन वगैरह से। इनको बॉडीगार्ड वगैरह पहनते हैं कई बार, या वीआईपीज वगैरह को भी सॉफ्ट आर्मर पहनाया जाता है। और एक होता है हार्ड आर्मर। हार्ड आर्मर जो बहुत ज़्यादा जो हाई कैलिबर राउंड होते हैं उनसे रक्षा करता है, तो उसको बोलते हैं हार्ड आर्मर। भारत कवच के अंदर चार हार्ड आर्मर प्लेट हैं और ये तीन सौ साठ डिग्री प्रोटेक्शन देगा, यानी चारों तरफ से कहीं से भी बुलेट हो, आगे पीछे साइड से, तो वो उसको रोक लेगा। तो Bhabha atomic research centre ने नैनो टेक्नोलॉजी दी है carbon nano material Ordnance Factory Board को इसके लिए। हमारी जो आ, सेनाएं हैं उन्होंने एक लाख Bhabha Kavach की डिमांड रखी है अभी, और जैसे जैसे कैपेसिटी बढ़ेगी ये डिमांड पूरी हो जाएगी। अभी लगभग दस हज़ार जैकेट हर महीने दी जाएंगी हमारी फोर्सेस को। इसके अलावा एक हमारे पास ये भी ऑप्शन खुलता है कि हम इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, जो हमारे पड़ोसी हैं नेपाल, वियतनाम, इंडोनेशिया, मलेशिया वगैरह, तो इससे हम एक फॉरेन एक्सचेंज भी अर्न कर सकते हैं। एक और चीज़ याद रखनी है, अभी अभी जो पुलिस एक्सपो हो रहा है प्रगति मैदान दिल्ली में, वहाँ पे महिलाओं की वुमेन फ्रेंडली कंसील्ड पिस्टल, इसका अनावरण भी किया गया। इसको बोलते हैं ग्लॉक बयालीस। ये बहुत ही छोटी गन है, बहुत ही छोटी, आपके हाथ में आ जाएगी, छुप जाएगी, इतनी छोटी है। इसको महिलाएं अपने पर्स में रख सकती हैं। तो वुमेन सेफ्टी के लिए याद रखिए ग्लॉक बयालीस पिस्टल भी ये लॉन्च की गई। सो ये था Bhabha Kavach. ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए, और वीडियो जारी रहेंगे, देखते रहिए StudyIQ.